हेलो विद्ध्यार्थी मित्रो, एज्जुक्ट्यक नो चैनल मा आपनो स्वागत छे, आजे आपने शेखेशु दोरण दस विशे सामाचिक पिग्णान पाठ चार भारत नो सहितिक वार्सो, पाठ चार ना स्वाध्याना प्रश्णोना जवाब नी समझ मिलविशु, तो चा प्रश्णोना सविस्तर उत्तर लखो, जेमा सवाल नंबर एक भारत माँ वेदो किटला छे औने कया कया छे ते समझावो, जवाब लखीशु वेदो चैर छे, रुगवेद, यजुरवेद, सामवेद औने अथर्ववेद, रुगवेद विशे जो ये तो रुगवेद भा प्राचिनतम अने दस भागमा पहेंचा एलो अदभूत ग्रंथ चै, त्यामा कूल एक हजार ने अठ्याविश रूचावो एटले के सुक्तो चै, त्यामा थी मोटा भागनी रूचावो देवोने लगती स्तूतियो चै, आ स्तूतियो यग्न प्रसंगे करवामा आवती, त त्यामा थी उशाने संब्धन करती केटलिक स्तूतियो मन मोहक चै, त्यार पची यजूरवेद, यजूरवेद यग्न प्रसंगे करवानी वीधी दर्शावी चै, एशलोको रागन लई साथे गावामा आवे चै, त्यामा यग्नो ना मंत्रो, यग्ने नी क्रियाओ अने व प्रमकांडो अने संस्कारोनु वर्णान चै, बे, तक्षशीला विध्यापीट विशे नौंद लखो, तक्षशीला विध्यापीट हालना पाकिस्तान मा आवेल, रावल पिंडी नी पस्ची में आवेली हती, तक्षशीला प्राचिन गांधार प्रदेश नी राजधानी शहर हतु, सात्मा सैकामा ते भारतना महत्वना विध्याकेंद्र तरीके जानीतु हतु, एक दन्त कता एटलेके मौखित वात प्रमाने रगोवन्शी भगवान, रामना भाय, भारतना पुत्र, तक्षणा नाम पर्थी, आस्थलनु नाम तक्षशीला पड़ु होवानु म वगेरे कुल 64 विध्याओनु शिक्षण आप्वामा आवतु हतु, वारानसी, राजगुरु, मिथिला, उज्जेन, वगेरे दूरना शहरों माथी विध्यार्थियो आविध्यापीटमा अभ्यास माथे आवता हता, भगवान बुद्धना शिष्य, जीवके विध्यापीटमा शिक्षण लिधु हतु, तक्षशिला विध्यापीटमा विध्यार्थिने तेनी पसंदगी और रसना विषय आप्वामा अवता हता, पांचमी सदिनी शरुवातमा चीनी प्रवासी पाहियाने तक्षशिला विध्यापीटमा विध्यार्थिने तेनी प अधुग मा अपब्रंश बाशा मा थी आधुनिक भारतीय बाशावोनों विकास थायो छाया। मध्ययुग दरम्यान द्रवेड कुलनी बाशावोमा घणु तमील सहित्य रचायो छया। वक्ति गीतो रचाया। राजस्थानी बाशामा आला, उदल, बीसलदेव रासो नामनी प्रक्यात वीरगाथावो रचाये। मुल्ला, दाउद, रचित, चंद्रायन, अवद बाशावोनों सवती जुनों ग्रंथ मनाई छया। जोके आ समय दर्मियान प्राचिन ग्रंथो परना भाश ग्रंथो एटलेके टीका ग्रंथो संस्कृत भाशामा रचाया हता। सल्तनत काल मा फारसी दिल्लीना सुल्तानोंनी राज भाशा हती। तेनी सहित्यनी असर रुपे अनेक फारसी शब्दोनों भारती भाशावोमा समावेश थयलो छया। कबीर जेवा बक्तिमार्गना अनेक संत कवियोये लोक भाशामा उपदेश अपवो। कबीर ना दोहरा लोक सहित्य तरीके जानीता बन्या। कबीर नी रजनावो मुख्यत्वे सदुंकडी लोक भोलीमा छया। आ समयमा अवदी भाशामा मलीक मुहम्मद जाईसीय पदमावत नामनु महकाव्यो अने संत तुलसी दासे रामचरित मानस नामनों प्रसिद्ध ग्रन्थ लख्यो हतो। बंगालना सुल्तानों नूं प्रोत्सहन मलवाथी बंगालीमा कृत्ती वासे रामयन कवी चंडी दासे गीतो संत चैतेन्य भक्ती गीतो रच्याहता। नरसी मेताय गुजराती बाशामा अने नामदेवत था एक नाठे मराठी बाशामा तेमाज मीराबाईय राजस्थानी अने गुजराती माँ प्रक्यात भक्ती पदो रच्याहता। कश्मीर मा जैनूल अबिदिन ना आश्रय महाभारत अने राज तरंगीनी जेवा संस्कृत ग्रंथो नो फार्सी भाशामा अनुवाद करो हतो। विजैनगर ना महान सम्राथ कृष्ण देवराय आमुक्त मलदा नामनो ग्रंथ रच्यो हतो। मोगल बाच्या बाबरे तूजुके बाबरी अने बाच्या जहांगीरे तूजुके जहांगीरी नामनी आत्मकथाओ तूर्की भाशामा लखी हती। हुमायूनी बहन गुल बदन बेगमे हुमायूनी आत्मकथा बहुमायू नामा लखी हती। बाच्छा अक्बर ना समयमा अबूल फजले फार्सी बाशामा आयन अक्बरी नामनो अइतिहासिक ग्रंथ लख्यो हतो, त्यमाज त्याने अक्बर नी आत्मकथा अक्बर नामा लख्यी हती अबूफजलनो बाए फेजी फार्सी बाशानो महान कवी हतो, त्याने अनेक संस्कृत ग्रंथोना फार्सी बाशामा अनुवाद कर्वा माटे एक अलग खाता नी रचना करी हती अक्बरना समयमा इतिहासना अनेक ग्रंथो रचाया हता चेलो मुगल बाच्या बहादूर्शा जफर उर्दु भाशानों कवी हतो मध्ययुक दरम्यान उर्दु भाशानों जन्म थयो जे भाशा सहीतेनी एक महत्वनी गटना गणाई छे आबाशा मा वली, मर्दद, मिर्तकी मीर, नजीर अकबराबादी, अस्दुल्ला खान, गालीब वगेरे महान कवियो थाई गया हता अडार्मी सदी दरेम्यान उर्दु ग्रंथों लखाया जेमा महमद हुसेन आजाद नो दर्बारे अकबरी एक महत्वनों ग्रंथ छे त्यार बाद प्रश्ण नमबर बे नीचाना प्रश्ण ना उत्तर मुद्धासर लखो सवाल नमबर एक वल्बी विद्यापीठ नी महीतियापो वल्बी विद्यापीठ इश्विशन सात्मी सदीमा गुजरात नुँ प्रसिद शिक्षन के अंदर हतु भावनगर पासेनु वल्बी पूर ए समय मैत्रक वन्षना तक कालीन शाषकोनी राजधानीनु नगर तेमच धीकतु अंतर्राष्ट्रिये बंदर हतु वल्बी पूर ने प्रसिद्ध विद्यादाम बनावामा मैत्रक राजाओ अने स्रीमन्त नागरिको स्रेष्टी ओनो फालो खुब मोटो हतो वल्बी मना मैत्रक राजाओ आ विद्यापीठ ना मोटा आश्रैधाताओ हता तेओ बहुद्ध धर्मी नो हता सनातनी हता छता तेओ विद्यापीठ ने दान करता हता ए दान माथी विद्यालैनो नी बाव थतो हतो वलबी विद्यापीट मा हजारों ववद्ध सादू अने ब्रामन विद्यार्थियों चैंगे त्यमाज देश विदेश माथी अनेक विद्यार्थियों उच अब्यास माटे आवता हता ए समय वल्बी विद्यापिट बाउद्ध दर्मना हिनियान पंथनू केंद्र हतु। अहीं बाउद्ध दर्म उप्रांत बीजा दर्मोनु पन शिक्षण अप्पामा आवतु हतु। वल्बी विद्यापिट त्यानी विशिष्ट शिक्षण प्रणालीने कारणे भारत अने विश्वमा प्रसिद्ध बनी हती। अहीं मोटा बागे दरेक विशेनू शिक्षण अप्पामा आवतु हतु। तेखरेकर आंतर्राष्टिये विद्यापिट हती। इपचि वल्पि विद्यापीट नी किर्ती जाकी बड़ी गई। अने थोड़ा समय पचि विद्यापीट नो अंध आब्यो। सवाल नमबर 2, नालंदा विद्यापीट विशेम महित्य आपो। नालंदा विद्यापीट नी विष्तरूत समझ अप्रमाणे छे, नालंदा विद्ध्याबिट बीहार राज्यना पटना जिल्लाना बन गाउगाम पासे आवेली छाया नालंदा भारतिय संस्क्रूतिनू तीर्थ धाम हतु ते बौध दर्मनू केंदर हतु पाचमी सदी मां कुमार गुप्त राजाए अहीं एक विहार बंधाव्यो हतो तमे नालंदा विद्ध्याबिट नू चित्र जोईशको छो महावीर स्वामी ए अहीं चाउद चत्तूर मास कर्या हता तेथी ते जैन धर्मनू तीर्थ बैनू हतु इसुनी पाचमी थी साथमी सदी दर्म्यन नालंदा विद्ध्याबिट शिक्षण धाम तरीके खुब प्रसिद्ध हती देश प्रदेश थी अनेक विद्ध्यार्थियो अहीं अभ्यास अने शंशोधन माटे आवता हता आविद्यापिट मा हजारो हस्तलीकित ग्रंथोन अमुल्य भंडार हता अहीं विश्वमा स्रेश्टत्तम गणाय तेवा ग्रंथालयो हता अहीं नो ग्रंथालय विश्तार दर्म गंजना नाम थी ओलखातो हतो सात्मी सदीमा चीनी प्रवासी यूएन शांगे आ विद्यापिट मा रही बहुद दर्मना शास्त्रोनों अभ्यास करो हतो तेचीन पाचोगयो त्यारे 657 ला हस्तलीकित ग्रंथो पोतानी साथे लई गयो हतो नालंदा विद्यापिट मा सात मोटा खंडो हता तेमा आश्रे 300 व्याक्यान खंडो हता विद्यार्थियोने रहवा माटे मठो हता विद्यापिट ना निभाव माटे दानमा मलेला अनेक गामोनी आवक माथी विद्यार्थियोने रेठान, भोजन अने वस्त्रो विना मुल्ये पूरा पाडवामा आवता हता नालंदा विद्यापिट मा तत्वग्णान, शिल्पकला, मंत्र विद्या, नियाय, व्याकरण, तरक शास्त्र, योग शास्त्र, वगेरे विशयोनु त्यमाज बहुद धर्म अने वेद धर्मनु शिक्षन आप्वामा आवतु हतु लगबग 700 वर्ष सुधी देश प्रदेश मा ग्ण्यान नी अखंड जियोत फेलावनार नालंदा विद्यापिट ना आजे मात्र भगन अवशेशो ज जोवामाला छे ए अवशेशो भारतनी बैवसंस्कृतिनी प्रतिती करावे छे त्यार बाद प्रश्ण नंबर त्रण नीचेना प्रश्ण ना उत्तर टुक मा लखो एक यजूर्वेद विशे समझूति आपो यजूर्वेद यग्णनो वेद कहवाई छे त्या गध्याने पद्य एम बनने स्वरूपो मा रचायल छे त्यामा यग्णवक्ते बोलवामा आवता मंत्रो क्रियाओ औने विधियो नुँ वर्णन करवामा आववू छे बै अथर्ववेद मा कई महिती आपोमा आवी छे अथर्ववेद मा अनेक प्रकारना कर्मकांडो अने संसकारोनी महिती आपोमा आवे छे ત્રણ સ્રિમત ભગવદ ગીતા માં કયા દારશનિક સિધધાનું વિવેચણ છે त्यार बाद प्रश्ण नमबर 4 नीचे ना दरेक प्रश्ण नी नीचे आप्यला विकल्प माथी साचो विकल्प पसंद करी उत्तर लखो एक भारती साहित्यनों प्राचिनतम ग्रंत खाल जिग्या छे जवाब माटे चैरो अप्चान छे साचो जवाब थशे ए रुगवेद चैरो नमबर 2 बहुद सहित्य कई भाषा माला खायुँचै जवाब थशे ए पाली भाषा माला खायुचै सावाल नमबर 3 द्रवील कूल नी सवथी जूनी भाषा कई छे ए तमिल, बी तेलुगू, सी कन्नड अनडी मलियालं जवाब थशे ए तमिल भाषा छे सावाल नमबर 4 कवी चंदबर्दायनों कयो ग्रंथ हिंदी सहित्यनों प्रारंबिक्र ग्रंथ छे सावाल नमबर 5 महर्षी पाणी नों महान ग्रंथ कयो छे ए अश्टादाय, बी प्रुत्वी राज रासो, सी विक्रमांक देव चरित अनडी चंद्रयान जवाब थशे ए अश्टादाय ग्रंथ जे पाणी नीनों छे अही आपना 5-4 ना प्रश्णों ना जवाब पूर्ण थशे विध्यार्थी मित्रों दोरण 10 ना सामाजिक विग्नान ना तमाम पाटना स्वाइधन प्रश्णों ना वीडियो अपनी चैनल पर उपलबद छे जे तमे दोरण 10 सामाजिक विगिनान नाम ना प्लेइलिस्ट मा थी मिल विशक्षों प्लेइलिस्ट नी लिंक वीडियो ना डिस्क्रिप्शन मा पन आपेली छाया थेंक क्यू दोस्तो एजुक टेक नो चैनल तरप थी वीडियो नी हालवा बदल आपनो आबार आवा बीजा वीडियो ज नी हालवा माटे अमारी यूटूब चैनल एजुक टेक नो अत्यारेज सब्सक्राइब करो आभार दोस्तो